जय माँ काली। हम तांत्रिक दुर्वासा समय नष्ट ना करते हुए सीधा अपनी बात पे चलेंगे। आज जो है हम हनुमान साधना के ऊपर बात करेंगे। देखिए, Hanumanji की साधना जो है काफ़ी लोग करना चाहते हैं, कुछ लोगों को हमने करवाई भी है, लेकिन इसमें समय ज़्यादा लगने के कारण कुछ लोग जो है इसको इतने लंबे समय नहीं कर पाते हैं। किसी न किसी वजह से उनकी साधना बीच में ही रुक जाती है। तो इस साधना को वही करे जिसके पास समय है और जिनकी उम्र काफ़ी है और काफ़ी समय उनके पास रहता है, वह इस, इस साधना को शुरू कर सकते हैं। काफ़ी अच्छी साधना है। काफ़ी शब्द इसमें ना उपयोग करते हुए अगर हम बोलें कि सर्वोत्तम साधना है। जो लोग जो है सात्विक भाव के हैं उनके लिए सर्वोत्तम साधना जो है ये है। माँ लक्ष्मी की साधना भी कर सकते हैं आप, लेकिन इस वीडियो में हम Hanumanji की बारे में ही बात करेंगे। देखिए, जो भी व्यक्ति इनकी साधना कर लेता है उसके ऊपर कभी भी तंत्र का प्रयोग नहीं होता। कोई जो है ऐसे ही तांत्रिक कोई आपके ऊपर प्रयोग करके आपको बीमार नहीं कर सकता या आपके घर के ऊपर भी कोई प्रयोग नहीं चलता है। तो सबसे बड़ा रक्षा कवच है, अगर इसकी कोई साधना कर ले, कुछ दिन तक जो है लंबी चलेगी साधना, लेकिन अगर ऐसा कोई आपका शत्रु है जिसने काफ़ी आपके जो है प्राण जो है खींच रखे हैं, दुखी कर रखा है, तो आप जो है इस साधना को कर सकते हैं। लेकिन पूरे मन के साथ इसको साधना को करना पड़ता है। अगर Hanumanji के आप भक्त हैं, उनकी आराधना करते हैं, फिर तो और भी बहुत जो है अच्छी बात है। बहुत जल्दी जो है आपको इनकी साधना जो है संपन्न होगी और आपको पूरे अनुभव भी होंगे। यह साधना जो है एक सात्विक भाव जो भाव वाला व्यक्ति है वही करे। ऐसा नहीं है कि आपके घर में अगर पूजा होती है और आप कभी कभार जो है माट मछली वगैरह, मदिरा ये सब लेते हैं तो, तो ये साधना आप ना करें, क्योंकि आपको फिर ये फलेगी नहीं। वही साधक इसको इसके लिए आ गया है जो सात्विक भाव वाला है, सात्विक भोजन करता है, नियम कायदे से रहता है और समय भी है उसके पास, उस तरीके का व्यक्ति इस साधना को कर सकता है। हमने कभी भी Hanumanji के ऊपर साधना नहीं डाली है या चर्चा नहीं ज़्यादा की है, क्योंकि काफ़ी लोग का जो रुझान है कि ऐसी साधनाएं लेके आएँ जो जल्दी सिद्ध हों, जिनके द्वारा जो है जल्द से जल्द काम लिया जा सके। तो इस तरीके की हमारे YouTube चैनल के ऊपर काफ़ी वीडियो पड़ी हैं, आप सारी जाके देख सकते हैं। हमने कुछ चुनिंदा वीडियो को लिया है। तो इस तरीके से जो है हनुमान जी की जो साधना है वो आपके लिए काफ़ी फलदायी होगी। अब इसके बारे में बोलने को कुछ नहीं है, क्योंकि जब हनुमान जी की साधना हम कर लेते हैं तो सब कुछ बीच में आ जाता है। हाँ, अगर आप चाहें कि इसके द्वारा हम पैसा कमा लें या हम उल्टे सीधे प्रयोग कर लें तो उसके लिए नहीं है ये। उस श्रेणी में आप इस साधना को नहीं कर सकते हैं कि मतलब कि आप किसी तांत्रिक की, तांत्रिक का सामना करना चाहते हो तो आप, या तांत्रिक को जो है कोई गलत तांत्रिक है उसकी विद्या बांधना चाहते हो, या फिर कोई आपके ऊपर तांत्रिक प्रहार कर रहा है तो आप भी प्रहार करना चाहते हो, तो ऐसा नहीं हो पाएगा। हम सिर्फ ये साधना रक्षा के लिए देंगे, क्योंकि हनुमान जी का एक प्रयोग भी है, वज्र प्रयोग। अगर वो काफ़ी ख़तरनाक होता है तो वो दिया नहीं जाता है, लेकिन आपकी रक्षा के लिए आप ये साधना कर सकते हो। आपके घर में अगर कोई बड़ा तंत्र के प्रयोग होते हैं और आपके घर में कोई बड़ा कोई सदस्य है, आपके, आपका कोई जो है कोई भी व्यक्ति है घर में जो बड़ा है उम्र में काफ़ी बड़ा है और सात्विक भाव वाला है, तो उसको करवा सकते हैं। आपको कुछ भी रक्षा घेरे की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, आपको किसी भी मंत्र की ज़रूरत नहीं पड़ेगी अपने घर की रक्षा करने के लिए। आपको किसी तांत्रिक के पास नहीं जाना पड़ेगा। जो मसान लोगों के ऊपर लगे रहते हैं वो कभी भी जो है आपको परेशान नहीं करेंगे, क्योंकि जब साधना सिद्धि हो जाती है हनुमान जी की तो काफ़ी कुछ जो है अपने आप ही स्वतः ही सिद्ध हो जाता है, स्वतः ही अच्छा कार्य होने लग जाता है। तो तैयार हो जाओ जो भी हनुमान जी के भक्त हैं, बहुत खुशी होगी अगर कोई हमसे यह साधना लेकर करेगा तो। मिलते हैं अन्य वीडियो में। नमस्कार, जय माँ काली।